अगर मेहनत आदद वन जाए तो कामियावी मुकदर वन जाती है और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपने साथ दिन का टाइम टेबल फॉलो कर लिया तो निश्चित ही सफलता आपको हासिल होगी और आप सफल हो जाएंगे एबात का निश्चित ही परमान है टाइम टेबल एक ऐसा चीज है जो आपको प्रापर तरीके से सिखाता है कि आपको कैसे कैसे कब कब क्या क्या करना है अब मैं एक छोटे से उधारन से समझाओंगा आपको कि मालने जे कि मुझे प्लान नहीं है कि आज क्या करना है तो शायद मेरा ये आज का दिल जो है waste हो जाएगा बाट मेरा अगर प्लान है कि आज मुझे movie देखने जाना है है ना उस relative से मिलने जाना है और फिर उसके बाद लौटते समय है ना और अपने घर के तरफ आना है तो शायद मैं मुवी भी देख पाऊंगा और तो रेलेटिव से मिल भी लूँगा और सही समय पे अपने घर पे लौट भी आऊंगा तो इसका मतलब है कि पढ़ाई भी कुछ ऐसा ही है अगर आप प्रॉपर तरीके से प्लान आउट नहीं करेंगे तो आपकी पढ़ाई जो है ऐसी ही रेडनमली हो जाएगी इसलिए आदत आपको बनानी पड़ेगी एक प्रॉपर वे से पढ़ने का आज मैं उन तमाम परफेक को बॉडी में एडब्ट होने के लिए वक्त लगता है ऐसा माना जाता है कि 45 डेज का वक्त लगता है तब आपके बॉडि में अच्छे तरीके से समाज आएगी अब क्या होता है कि बहुत सारे नीट के इस्परेंट जो है रात में बहुत जादा जगते हैं और दिन बर सोत अब आपका नीट के एक्जाम जाए है दो से पांच के बीच में है अब आप बॉडी को ऐसे ही आपने अड़र किया है कि दो से पांच में आपको नीद आती है तो उस समय जहां पर आपने दो साल तीन साल पढ़ाई की है वहां पर आउटपुट ज्यादा आना चीए था बट आपको दिन में एक्टिव रहना पड़ेगा अब आप पुरानी आदतों को छोड़ दीजे और दिन में जो है आप प्रॉपर तरीके से एक्टिव रहना शुरू करिए तो आईए आपको लिए चलते हैं एक परफेक्ट टाइम टेबल के जगह पे तो परफेक्ट टाइम ट जगता है ठीक है साथ दिन का उसके बारे में हम चर्चा करेंगे और आप इसको प्रॉपर साथ दिन के लिए रखिएगा देखिए कैसा कहा जाता है कि दव मेजर ऑफ इंटेलिजेंस इस एबिलिटी टु चीन अपने अंदर जब तक बदलाव नहीं लाएंगे तब तक आप पढ़ रहे हैं जिस हिसाब से आप सो रहे हैं जिस हिसाब से खाना ख़ा रहे है एक-एक चीज़ काउन्ट होता है नीट के सेलेक्शन के लिए अब पूरे टाइम टेबल को मैंने तीन हिससों में डिवाइड किया है और आफ्टर्नोन का हिस्सा और लास्ट में इवनि वीट में सफल होना चाहते हैं और फूरा मेरा ही स्क्रीन पे ना थे तो आप तो आप आपको इन तीन कटेगरी में आपको डिवाइड करना है morning hours, afternoon, evening और night night में अब ध्यान दीचे आपको ज़्यादा देर तक जगना नहीं है बारा एक बज़े उससे ज़्यादा नहीं आप आदत में बदलाव लाइए क्योंकि ultimately आप बहुत कम दिन बचा हुआ है, तो morning hours में आपको तीनों subject को पढ़ना है revise करना है, ठीक है, afternoon में सिर्फ और सिर्फ कोशन करना है क्योंकि आपका need के exam जो है afternoon में होगा, आपका need का exam जो है afternoon में होगा तो आपको उससे में revise कोशन प्राक्टिस करना है, आप 2-5 जो है fix रखिए, 2-5 सिर्फ और सिर्फ आपको MCQ करना है practice of MCQ on OMR sheet, OMR sheet Google से download कर लेजे, print out निकाल लेजे, black and white चलेगा और उसमें PYQ solve करना सुरू करिए, 15 साल के physics chemistry bio का alarm लगा के question प्राक्टिस करना सुरू कर दिजे, इसके अलावा mock test जिसमें physics chemistry bio होंगे, वो करना सुरू कर दिजे मतब 2-5 is devoted only for the practice question ताकि आपके brain के अंदर information चला जाए कि 2-5 खाली practice करता है, 2-5 अपने brain के maximum output को generate करनी के कोसिस करता है ताकि आपका brain जो है adapt हो जाए 2-5 के लिए और आप बहतर परदर्शन करें need के अंदर कई बार ऐसा देखा जाता है और आपने सुना भी होगा कि बहुत सारे student बहुत अच्छा परदर्शन करते हैं अपने इंशूर्ट में mock test में मचा देते हैं बहुत ही बहतर उनका परदर्शन रहता है और need में select नहीं हो पाते हैं यही कारण है क्योंकि वो अपने body को adapt ही नहीं कर पा रहे हैं उनको जब brain से ज्यादा output की जरूरत है उस समय ज्यादा output उनको मिल नहीं पाया है तो यह बहुत बड़ा कारण बन जाता है तो अभी से अपने brain को train करें अब से पांच आपने mcq कर लिया अब जो इवनिंग आर है उसमें revision होना चाहिए backlog जो छूटा है वो होना चाहिए और सबसे important है जो आपने 2-5 का paper लिखा है उसको proper analyze करना important है जो आपको question नहीं आते हैं उन question को पढ़िए अपने notebook में पढ़िए अपने जो भी आपने पूरा साल पढ़ा है उसको पढ़िए देखी कि क्या कमी है है और एक separate notebook बनाए पी वाई क्यू का mock test का जो जो गलती हो रही है जो extra question है जो आपको नहीं आते हैं उस notebook में आप analyze करते वक्त लिखिए आप देखेंगे दस साल के जब आप question कर लेंगे कुछ 57 mock test कर लेंगे तो आपका जो performance है धीरी-धीरी बढ़ना शुरू हो जाएगा आई यह थोड़ा और detail में जाने के कोसिस करते हैं morning hour अब देखिए मैंने यहां पर तीन-तीन घंटे लिया है तीन घंटा दो घंटा इसके पीछे क्या रीजन है इसके पीछे रीजन यह है कि आपका जो नीट का एक्जाम है वो तीन घंटे का होता है ठीक है आपका नीट का एक्जाम तीन घंटे का होता है तो आपको वन गो में हैना तीन घंटा sitting habits develop करना भी important है ठीक है तो 6 बज़े उठ जाएए 6 से 9 ठीक है सुरुवात में अगर आप moderate subject से सुरू करेंगे तो एक अलग से energy पैदा होती आप physics से ही टकरा जाओगे तो morning में ही आपका temperament morning में ही आपका जो जुनून है वो डाउन हो जाएगा इसलिए मैं suggest नहीं करता हूं कि आप morning में physics से ही टकरा जाओ ठीक है आप बहुत असा chemistry को मैंने रखा है क्योंकि यह moderate है वो बीच का है physics और बायो के बीच का है नहीं आसान नहीं मुस्किल इसी क्या होगा कि आपका धीरी धीरी टंप्रामेंट ऊपर जाएगा है ना जब आप पढ़ने लगे दो चार सब्जेक्ट रिवाइज होने लगेगा तो आपको एक अल chemistry का target देता हूं मैं अपने टेलीग्राम के ऊपर अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से ज़रूर जूर जाएगा इस वीडियो के description box में और इस वीडियो के comment section में टेलीग्राम है मैं हर दिन का target देता हूं और मेरे उस target को अगर आपने अचीव कर लिया तो समझिया आपने नीट को अचीव कर लिया अपने dream medical college को अचीव कर लिया तो आप खुद से भी बना सकते हैं बट मैं खुद से भी बना के आपको देता हूं साड़े नौ से ग्यारी यहां पर आधा गंटा दिया है ताकि आप breakfast वगर कर लें जल्दी से यहां पर सिर्फ दो घंटे मैंने बायो रखा है क्योंकि बायो समय देखा जाए तो असान है और कम समय में ज्यादा output कर सकते हैं नौ बज़े मेरी class भी होती है और academy पर उस पे भ दो बज़े तक फिर मैंने 15 मिनिट का गाप दिया है जहां पर थोड़ा बहुत snacks वगरे खा सकते हैं गाना होना सुन सकते मूवी नहीं देखना है और गेम नहीं खेलना है अपने दोस्ते बतियाना नहीं है क्योंकि दोस्ते बतिया होगा 15 मिनिट चला जाएगा तुमारा break time खतम तो थोड़ा relax करो deep inspiration करो वह बहतर method है और उसके बाद आपको physics करना है क्योंकि chemistry में आपका temperament उपर गया बायो में और गया तो physics करने में और मचा आएगा तो physics करना सुरू करतो दो बज़े तक physics करना है और थोड़ा बहुत lunch करके है ना थोड़ा बहुत lunch करके या जो भ बज़े तक आपको क्या करना है test देना है किस पर on omr sheet के उपर test देना है omr sheet के उपर test देना है और उस test का आंकलंज होगा evening hour में होगा यानि इधर evening hour में होगा पांच बज़े दे दिया फिर आपकी कोई class होगी आपने institute join किया होगा मान लेजे 6 बज़े 7 बज़े 8 बज़े तक class होगी उसके बाद 8 से 9 बज़े के बाद अगर आपकी class होगा सब खतम हो जाती है तो 9 से 12 या 9 से 1 बज़े का जो time है 3 घंटा है उस 3 घंटे में analyze करिए कि जो आपने पेपर लिखा है पेपर दिया है उसमें क्या गलती हुई है उस गलती को analyze करिकर लिखे और इस पूरी pattern को अगर आप प्रोपर तरीके से follow करना सुरू करेंगे और 60 दिन follow करना सुरू करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके अंदर बहुत जादा बदलाव आने सुरू हो जाएगी आप दिन में अटेंटिव होने सुरू हो जाएंगे और नीट को फोड़ देंगे वीडियो कैसे लगी जरूर परतिकरिया दीजिएगा इस कमेंट सक्षन में और आप बताएगा कि आप क्या गलती कर रहे हैं ताकि मैं आप से सीख पाऊं और आपकी गल हुआतर आपा झान कि ताक कि डिसरा हैं और आपकी आपके दो हो जाएगा झा आपका रहे हैं को लोगने सीख उत्वा से इस जिकर हो सेले रहे हो से लाएगा में ऊ पानले में लिए टहे हैं